Welcome to AJIT Kr. आज के इस वीडियो में हम लोग rupaye ko paise mein badalna सीखेंगे और बहुत ही आसान तरीके से सीखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन है, इसमें चार rupaye ko paise mein badalna है, कैसे बदलेंगे? तो देखिए एक रुपये बराबर कितना पैसा होता है, तो एक रुपये बराबर होता है एक सौ पैसा। यहाँ पर है चार रुपये, चार रुपये बराबर कितना पैसा होगा? तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर क्या है, चार है, तो पहले हम लोग क्या करेंगे, चार को लिख लेंगे। जितना रुपया दिया रहेगा उतना आपको लिख लेना है। इसके बाद क्या करना है, इसमें आपको करना है गुना। गुना कितना से करना है, गुना करना है इसमें आपको एक सौ से। rupaye ko paise mein badalne के लिए आपको करना है एक सौ से गुना। जितना रुपया रहेगा उसको लिखना है, इसके बाद उसमें करना है एक सौ से गुना, तो आपका रुपया पैसा में बदल जाएगा। चलिए गुना करते हैं। तो चार में एक सौ से गुना करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा चार सौ, और ये चार सौ क्या हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा ये पैसा। तो देखिए यहाँ पर इसका आंसर आ चुका है, चार रुपये बराबर हो जाएगा चार सौ पैसा। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, सात रुपये को पैसे में बदलना है, तो जितना रुपया दिया रहेगा उसको लिखना है। इसके बाद रुपए को पैसे में बदलने के लिए इसमें कर देना है एक सौ से गुना। एक सौ से गुना कीजिएगा तो आपका रुपया पैसा में बदल जाएगा। देखिए सात में एक सौ से गुना करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा सात सौ, और सात सौ क्या हो जाएगा, सात सौ ये हो जाएगा पैसा। तो देखिए इसका आंसर यहाँ पर आ चुका है, सात रुपये बराबर हो जाएगा सात सौ पैसा। इसके बाद तीसरा है, पंद्रह रुपये को पैसा में बदलना है। यहाँ पर क्या है, पंद्रह रुपये, तो यहाँ पर पहले हम लोग पंद्रह को लिखेंगे। इसको क्या करना है, पैसा में बदलना है, तो इसमें कर देंगे एक सौ से गुना। देखिए पंद्रह में एक सौ से गुना करेंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, तो पंद्रह सौ। पंद्रह सौ क्या होगा, पंद्रह सौ ये हो जाएगा पैसा। देखिए इसका आंसर आ चुका है, पंद्रह रुपये बराबर हो जाएगा पंद्रह सौ पैसा। इसके बाद यहाँ पर चौथा क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए बीस दशमलव पाँच जीरो रुपये को पैसे में बदलना है। यहाँ पर है बीस रुपये पचास पैसे, इसको पैसा में बदलना है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ये तो पहले से ही पैसा है, दशमलव के बाद दशमलव से जो पहले यानी कि जो बीस रुपये है उसको पहले हम लोग पैसे में बदलेंगे। यहाँ पर है बीस रुपये, तो क्या करेंगे, बीस को लिख लेंगे।
और rupaye ko paise mein badalne के लिए करते हैं इसमें 100 से गुना। तो 20 में 100 से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा? तो देखिए 20 में 100 से गुना करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 2000 पैसा। देखिए 2000 पैसा आ गया और ये 50 पैसा इसके बाद है यहाँ पर दशमलव के बाद, तो इसको क्या करेंगे, इसमें जोड़ देंगे। 50 को इसमें जोड़ देंगे तो यहाँ पर इसका आंसर आ जाएगा। देखिए 2000 में 50 को जोड़ेंगे तो यहाँ पर इसका आंसर आ जाएगा 2050 पैसा। देखिए इसका आंसर यहाँ पर आ चुका है। बीस दशमलव पचास रुपये बराबर हो जाएगा दो हज़ार पचास पैसा। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन है, इसमें साठ दशमलव पाँच जीरो रुपये को पैसे में बदलना है। पहले है साठ, तो साठ रुपये को पैसे में बदलेंगे। साठ है तो साठ को लिखेंगे और इसमें कर देंगे एक सौ से गुना। तो देखिए साठ में एक सौ से गुना करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा छः हज़ार। साठ रुपये बराबर हो जाएगा छः हज़ार पैसा। और यहाँ पर दशमलव के बाद पाँच जीरो रुपये यानी कि ये पचास पैसा है, तो इसको इसमें जोड़ देंगे तो इसका आंसर यहाँ पर आ जाएगा। देखिए पचास पैसा को जोड़ेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा छः हज़ार पचास पैसा। देखिए यहाँ पर इसका आंसर आ चुका है। साठ दशमलव पचास रुपये बराबर हो जाएगा छः हज़ार पचास पैसा। और ये रहा आज का लास्ट क्वेश्चन। इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।